नमस्कार दोस्तों, Khortha class में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। खोरठा में हम लोग सीजीएल का कंप्लीट सिलेबस कंप्लीट कर चुके हैं, पढ़ चुके हैं। सारा वीडियो चैनल के प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, नहीं देखा है देख लीजिए। हर कहानी का हिंदी में ट्रांसलेट करके बताया गया है आपके सीजीएल के लिए, साथ ही उत्पाद सिपाही के लिए, और भी जो भी एग्ज़ाम्स हैं जेएसएससी का जिसमें खोरठा का सिलेबस है वो सारा यहाँ पे कवर हो रहा है, और सीजीएल का तो कंप्लीट भी हो चुका है। इसके बाद हम लोगों ने खोरठा का प्रैक्टिस सेट करना शुरू किया है। आज हम लोग करेंगे प्रैक्टिस सेट 8। इसके पहले के 7 सेट प्लेलिस्ट में ऑलरेडी अवेलेबल हो चुके हैं। हम लोग बढ़ते हैं आगे आज के सेशन में और देखते हैं आज हमारे पास क्या-क्या सवाल है। आज का हमारा पहला सवाल है, दमयंती कौन कहानी या नाटक के पात्र लागई? दमयंती जो है वह किस कहानी का या नाटक का पात्र है, कैरेक्टर है? दमयंती नाम का जो कैरेक्टर है वो किस में आया है, किस कहानी में या नाटक में आया है? ऑप्शन है चाबी काठी, डाह, अजगर, हम जियब कैसे। ये चार ऑप्शन है, चारों में से क्या सही जवाब होगा जिसमें दमयंती का रोल दिखाया गया है? तो आपको याद होगा, आपने पढ़ा है, तो इसका सही जवाब होगा चाबी काठी। क्या होगा? चाबी काठी। चाबी काठी एक नाटक है जो श्रीनिवास पांडे जी ने लिखा है और उसी में ये कैरेक्टर है दमयंती। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल इसी से जुड़ा हुआ है, दमयंती कैसन पात्र लगे? दमयंती का रोल कैसा था? चाबी काठी नाटक में दमयंती का रोल कैसा था? ऑप्शन है दलाल औरत, विधवा औरत, युवती, शिक्षित युवती, भिखारिन। चारों में से क्या थी दमयंती, क्या रोल था इसका? इस चाबी काठी जो नाटक है उसका जो शुरू पेज, शुरुआत में ही एक पेज में जो पात्र परिचय दिया हुआ है वहीं पे जिक्र किया है इसका कि दमयंती जो है वो एक शिक्षित युवती है। ठीक है, क्या है ये? शिक्षित युवती है। अगला सवाल, शंभू कते पढ़ल लिखल लागई? शंभू ये भी करेक्टर है चाबी काठी का ही, तो ये कितना पढ़ा लिखा था वो लिखा है उसमें, शुरू में पहला भाग में ही लिखा है कि हम इतना पढ़े लिखे हैं, अपने पेन को देखते हुए कुछ बोलता है, ठीक है, कि इतना पढ़ लिख के क्या फ़ायदा, हम फिर भी बेरोजगार हैं, है ना। तो कितना पढ़ा लिखा था? ऑप्शंस हैं आपको, आपके सामने, मैट्रिक, बीए, एमए, इंटर। जी हाँ, बिल्कुल सही।
ये बीए पास था, है ना, बीए पास था, फिर भी इसके पास नौकरी नहीं थी। उस समय बीए पास करना बहुत बड़ा डिग्री हुआ करता था, ठीक है। जब ये नाटक लिखा गया था उस समय की बात है, उस समय के माहौल में बीए बहुत मुश्किल से करता था आदमी, मैट्रिक तो कर ही नहीं सकता था। मैट्रिक पास किया मतलब वो बहुत काबिल इंसान हो गया, ठीक है। और आज के डेट में ना ये सब वैल्यू वैल्यू खत्म हो गया डिग्री का, लेकिन पहले बहुत वैल्यू था। आगे, कर्ण के दांत कौन चीज़ के रहो है? कर्ण जो है उद्भासल कर्ण से क्वेश्चन लिया गया है। उद्भासल कर्ण में कर्ण का दांत किस चीज़ का रहता है? आप किसी एक दृश्य में देखेंगे इसको कि इसका दांत का जिक्र होता है कर्ण का, तो वो किस चीज़ का होता है? दांत किस का बना होता है? सोना का, चांदी का, लोहा का या पत्थर का? एक कोई आता है ना उसका सोना मांगने के लिए अंतिम समय में, शायद वो अंतिम दृश्य में है, तब उसको मालूम चलता है कर्ण को कि उसका दांत जो है वो सोने का है और अपना दांत तोड़ के उसको दे देता है। इस तरह से वो कर्ण दानवीर बना रहता है। कर्ण को दानवीर कहते हैं ना, दानवीर कर्ण, तो वो दानवीर बना रहता है, है ना। अंतिम समय में भी, मृत्यु के समय में भी अपना इस गुण को बर्बाद नहीं होने दिया। कर्ण के दांत सोना के है, ई के बतवो है? कर्ण के दांत सोना के है, ई के बतवो है कि कर्ण का जो दांत है वो सोने का बना है, ये बात कौन बताता है कर्ण को? कर्ण को कैसे मालूम चलता है कि उसका दांत सोने का है? कृष्ण से, सूरज देव से, आकाशवाणी से या अपने आप से? कैसे मालूम चलता है कर्ण को? आपने अगर ये नाटक पढ़ा है उद्भासल कर्ण, उसके अंतिम भाग में जो अंतिम दृश्य है उसमें दिखाया जाता है कि कर्ण जो है मृत्यु शैया पे है, तो आकाशवाणी होती है, है ना, आकाशवाणी होती है कि हे कर्ण अधीर ना हो, तुम्हारे दांत जो है ना वो सोने के हैं, तुम दांत दान करो, तुम्हारा जो सोना का दान है वो पूरा हो जाएगा। ठीक है, तो ये आकाशवाणी से होता है। सही जवाब क्या होगा? तीन नंबर, आकाशवाणी। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल क्या है? शांति भारत संगे बरवा अड्डा के गेल हलै? शांति भारत, ठीक है, इन्होंने लिखा है बरवा अड्डा अखैबोर, है ना, जो केंद्रित है श्रीनिवास पानुरी जी पे। क्वेश्चन कुछ भी पूछ सकता है, हर एक बात को, फैक्ट को ध्यान में रखिए। तो यहाँ सवाल है कि शांति भारत संगे बरवा अड्डा के गेल हलै? अकेले तो ये गए नहीं थे, साथ में कौन गया था? शिवनाथ परमानिक, बंसीलाल बंसी, संतोष कुमार या एक और दो दोनों, मतलब शिवनाथ परमानिक और बंसीलाल बंसी। क्या सही जवाब होगा? कुछ याद कीजिए, ध्यान दीजिए।
कौन कौन गए थे? ये लोग टोटल तीन आदमी गए थे, ठीक है। एक तो शांति भारत खुद थे, साथ में थे शिवनाथ प्रमाणिक और बंसीलाल बंसी, ठीक है। इसका मतलब है कि सही जवाब क्या होगा हमारा इसमें, इस क्वेश्चन का, वो ये होगा चार नंबर, एक और दो दोनों, है ना। शांति भारत के साथ शिवनाथ प्रमाणिक जी और बंसीलाल बंसी जी भी गए थे। क्लियर है? चलिए आगे बढ़े अगले सवाल की ओर। राधा कृष्ण रामगढ़ महतो घर की खाली गल हलै? राधा कृष्ण जो हैं ये रामगढ़ के महतो घर क्या खाने के लिए गए थे? ये आपका है संस्मरण से है, उड़ी गेले फुलवा रह गेले बास। इसके लेखक कौन है? गोविंद महतो जंगली, है ना। उसमें है कि राधा कृष्ण जी रामगढ़ में महतो के घर क्या खाने के लिए गए थे? ऑप्शन है गोरगोरा रोटी, पराठा रोटी, जोंधरा रोटी या छिलका रोटी। आपने पढ़ा है, ध्यान होगा, बताइए, कमेंट कीजिए, कर सकते हैं कमेंट। इसका सही जवाब होगा चार नंबर, छिलका रोटी, ठीक है, छिलका रोटी खाने के लिए गए थे। चलिए नेक्स्ट सवाल, छाँहइर कैसन किताब लागल? छाँहइर जो किताब है वह कैसा किताब है? वो कहानी संग्रह है या कविता संग्रह है या निबंध संग्रह है या उपन्यास है? ये चारों में से क्या है छाँहइर, बताइए। और इसके लेखक भी कौन है वो बताइए। तो छाँहइर जो है वो कहानी संग्रह है, है ना, कहानी संग्रह है, बहुत सारा कहानी है उसमें। इसका सही जवाब होगा एक नंबर, कहानी संग्रह। अगला सवाल, बोनेक लौर कहने के मुख्य पात्र बतवा। बोनेक लौर जो कहानी है उसका मुख्य पात्र कौन है, मेन कैरेक्टर कौन है, कौन लीड रोल में है इस कहानी में? ऑप्शंस जंगल, मनुष्य, समुद्र या एक और दो दोनों, मतलब जंगल और मनुष्य। इसका सही जवाब हो जाएगा चार नंबर, ठीक है, चारों होगा, जंगल भी और मनुष्य भी, जंगल भी और मनुष्य भी। आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर दस, हम जियब कैसे कहानी में गाँवक कौन गाँवक बात करल गयल है? ये जो कहानी है हम जियब कैसे, इसमें किस गांव पर, किस गांव का कहानी है, कौन से गांव का कहानी है? देखिए कितना डीप क्वेश्चन पूछ रहा है ना, कौन से गांव का बात है ये, वो पूछ रहा है आपसे। ऑप्शन है मुरपा, मुस्फिल, शाकुल या मुरबे। ये चार गांव का नाम है, चारों में सही जवाब क्या होगा, ये किस गांव का कहानी है वो आपको बताना है। ठीक है, बताइए। इसका सही जवाब होगा 1 नंबर, मुरपा। ठीक है, हम जियब कैसे कहानी में मुरपा गांव का जिक्र है। अगला सवाल है, समरी कई साल खातिर अपन जमीन कालू राम के देले हले। ये भी क्वेश्चन जो है ना चाबी काठी से ही जुड़ा हुआ है, उसी का सवाल है ये। समरी रहती है कालू राम को अपना जमीन कितने साल के लिए देती है बंधक के रूप में? 5 साल, 7 साल, 10 साल या 12 साल? इसका सही जवाब क्या होगा ये बताना है आपको। इसका सही जवाब होगा 2 नंबर, 7 साल के लिए। समरी ने कालू राम को अपना जमीन 7 साल के लिए दिया था। ठीक है, आगे, कालू राम मंगला से सूद में कते पैसा मांगो है? कालू राम जो है वो सूद में मंगला से कितना पैसा मांगता है, कितना रुपया मांगता है? ऑप्शन 500, 200, 1000 और पैसा नहीं खस्सी मांगो है, कि पैसा के बदले खस्सी मांगता है। ये चार ऑप्शन है आपके लिए, चारों में से सही जवाब क्या होगा ये आपको बताना है। कालू राम मंगला से सूद में, ब्याज में, इंटरेस्ट में कितना रुपया मांगता है? ठीक है, इसका सही जवाब आपको लग रहा होगा कि 4 नंबर है ना, लेकिन ये नहीं है, 4 नंबर नहीं है। इसका सही जवाब है 1 नंबर, 500। 500 से इंटरेस्ट मांगता है, सूद मांगता है। अगला सवाल, अजगर नाटकें सुगिया के रहो है? अजगर नाटक में सुगिया कौन रहती है? सुगिया किसका नाम रहता है? बितनाक जनी के, मोथराक जनी के, गोबराक जनी के या मंगराक जनी के? किसका नाम सुगिया रहता है? इसका सही जवाब होगा 3 नंबर, गोबराक जनी के। गोबरा की पत्नी का नाम सुगिया रहता है, है ना। चलिए अगला सवाल, अजगर नाटक के पहिल अंक में कई गो दृश्य है? ऐसा सवाल पूछ सकता है आपसे कि इस नाटक के इस दृश्य में या कितना दृश्य है इस अंक में, या फिर कितना अंक है, सवाल ऐसा आ सकता है, इसीलिए इस सवाल को आप यहाँ पे देख रहे हैं। अजगर नाटक के, नाटक के पहली, पहिल अंक में कई गो दृश्य है, तो इसमें 6 गो दृश्य है। ठीक है, टोटल शायद 16 गो है अगर ठीक से याद कर रहा हूँ तो, इसमें 6 है, है ना। आगे देख लीजिएगा एक बार अजगर नाटक खोल कर देख लीजिएगा कि किस दृश्य में, किस अंक में कितना दृश्य है, कंफर्म हो जाइएगा। अगला सवाल, जालिम सिंह के है? जालिम सिंह कौन रहता है? कौन है जालिम सिंह? जमींदार है, जमींदार के मुंशी है, सिपाही है या थानेदार है? ये चारों में से सही क्या होगा? जो ये नाटक पढ़े हैं वो तो सही जानते हैं, और जो नाटक नहीं पढ़े हैं अंदाजे लगाइएगा तो मुझे लगता है कि डेफिनेटली आप लोग जमींदार में लगाइएगा, है ना। नाम से अगर लगाना चाहेंगे तो जमींदार में लगेगा, लेकिन नहीं, ये जमींदार नहीं है, ये थानेदार है, है ना। एक थाना रहता है, उसका थानेदार है। अगला सवाल क्या है? जमी जालिम सिंह कहाँ थानेदार हलै? जालिम सिंह जो था वो कहाँ का थानेदार था? अजगर नाटक में जालिम सिंह कहाँ का थानेदार था? ऑप्शन मुरपा थाना, शाकुल थाना, सदर थाना या चरक पहरी थाना। ठीक है, इसका सही जवाब होगा चार नंबर, चरक पहरी थाना। जालिम सिंह चरक पहरी थाना का थानेदार था, है ना। अगला सवाल, दामोदर कोराय कविता दूसर का सर का नाम बतवा। दामोदर कोराय की जो कविता है उसका दूसरा सर क्या है? पहला तो मेला है, दूसरा क्या है? दूसरा है सरंची कमल। पहला मेला, दूसरा सरंची कमल, है ना। अगला सवाल, शिवनाथ परमाणिक के जन्म बच्छर बतवा। शिवनाथ परमाणिक का जन्म साल कौन सा था? कब इनका जन्म हुआ था शिवनाथ परमाणिक जी का? देखिए, अभी फेसबुक में कुछ दिन पहले देखा था मैंने कि दिनेश कुमार दिनमणि गए थे इनसे मिलने के लिए, अभी बीमार चल रहे हैं। तो उसमें भावनाथ औदार जी, बी एन औदार, उन्होंने कमेंट किया था कि बहत्तर साल की उम्र में कौन बूढ़ा होता है। इसका मतलब है अभी शिवनाथ परमाणिक जी 2022 में बहत्तर साल के हैं, सेवेंटी टू ईयर्स के हैं। तो यहाँ से भी आप पीछे कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं, तो ऑप्शन निकलेगा तीन नंबर, नाइनटीन फोर्टी नाइन, उन्नीस सौ उनचास, है ना। शिवनाथ परमाणिक जी का जन्म कब होगा? उन्नीस सौ उनचास। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ उनचास। अगला सवाल, शिवनाथ परमाणिक कर माई के नाम की है? देखिए, अभी तक बाप का नाम पूछता था, यहाँ माँ का नाम पूछ दिया है। खैर, पूछा है, जवाब देना पड़ेगा हमें। तितली देवी, तिनकी देवी, तिलमी देवी, तेतरी देवी, चारों नाम जो हैं उस समय के समाज में नाम विख्यात थे, वही सब नाम है। इसमें रूपा नहीं है, पार्वती नहीं है, पूजा नहीं है, कमला नहीं है, है ना। इसमें नया नाम हो जाता है और ये सब पुराना नाम है, सोमरी, मंगरी, बुधनी।
खैर उस पर नहीं जाना हमको, इस सवाल का जवाब पता करना है क्या होगा। तो इसका सही जवाब है तिनकी देवी। दो नंबर, तिनकी देवी। शिवनाथ प्रमाणिक जी के माँ का नाम तिनकी देवी था। अगला सवाल, दामोदर कोराय कर प्रकाशन बच्छर बतवा। दामोदर कोराय जो किताब है, कहानी है, ये कब प्रिंट हुआ था, कब ये पब्लिश हुआ था? इसका सही जवाब है, ऑप्शन देख लीजिए, चौरा उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ छियासी और उन्नीस सौ अट्ठासी। तो इसका सही जवाब होगा उन्नीस सौ छियासी, नाइनटीन एटी सिक्स। दामोदर कोराय नाइनटीन एटी सिक्स में पब्लिश हुआ था। ठीक है, अगला सवाल, आप लोग में बहुत का जन्म भी नहीं हुआ ना, एटी सिक्स में नहीं हुआ होगा। अगला सवाल, दामोदर कोराय में के कौन सर्ग में आक्रमण करल गया है? दामोदर कोराय का जो सर्ग है ना, उसमें किस सर्ग में, किस में आक्रमण किया गया है, अटैक किया गया है? तीसरा में, चौथा में, पांचवा में या छठा में? तो इसका सही जवाब होगा चौथा में। ठीक है, चौथा जो सर्ग है उसमें आक्रमण का बात किया गया है। अगला सवाल, उमादित्य केकर भगत रहो है? उमादित्य जो था वो किसका भगत रहता है, किसका पुजारी रहता है? उमादित्य, ये भी दामोदर कोराय से ही है, है ना। काफ़ी सवाल है इससे बन रहा है ना, सभी से आएंगे, अभी यहीं से आ रहे हैं। ऑप्शन है शिव, दुर्गा, विष्णु या एक और दो दोनों। इसका सही जवाब होगा शिव और दुर्गा। शिव और दुर्गा। उमादित्य जो है वो शिव और दुर्गा का उपासक रहता है। अगला सवाल चौबीस नंबर, सरंची भूतनिक बेटा केकरा कह है? सरंची जो है भूतनिक बेटा किसको बोलती है कि तुम भूतनी का बेटा है? कालकेतु के, धूमा के, कमल केतु के या ककरो नहीं? चारों ऑप्शन है, कालकेतु, धूमा, कमल केतु, ककरो नहीं। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? कमल केतु के, है ना। कमल केतु को बोलती है कि तुम भूतनी का बेटा है। ठीक है, अगला सवाल पच्चीस नंबर, कौन मासे अंगसरे मेला लागो है? कौन महीना में अंगसरे मेला लगता है? भादो, कार्तिक, आश्विन या अघन, है ना। ऑप्शन क्या, ऐसा सही जवाब क्या होगा बताइए, कोई जानते हो तो कमेंट कीजिए। इसका सही जवाब होगा आश्विन।
आसीन, 3 नंबर। अगला सवाल, नुपुर माने की है वो है? नुपुर किसे कहते हैं? नुपुर ध्वनि है ना, किसे कहते हैं? झुनझुना के, हाथक माला, कानक वाली या पायल? नुपुर किसको कहते हैं? तो इसका सही जवाब होगा 4 नंबर, पायल। पायल को नुपुर कहा जाता है। अगला सवाल, सत्य असत्य घरे की करते नजर आवो है? आंखें गीत कविता का ये क्वेश्चन है। सत्य असत्य घरे की करते नजर आवो है? तो कहता है ना, देखा ली हम सत्य के पानी भरते असत्य राजा घर है, ये कविता था। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? पानी भरते, है ना, पानी भरते देखा था सत्य को असत्य के घर में। अगला सवाल, कौन कविता आंखिक गीत कविता संग्रह के नाय लागई? ये जो 4 ऑप्शन दिया है इसमें से कौन है जो आंखिक गीत कविता का नहीं है, आंखिक गीत कविता किताब का नहीं है? ऑप्शन है जोदी खोजा मान, बीस सूत्री कार्यक्रम, विपद भेलो भारी, आज हमर माने पड़ल। आपने अगर सीजीएल का तैयारी बढ़िया से किया है, जो वीडियोस पढ़ाया गया है, बताया गया है, आपका सिलेबस जो है आपने कंप्लीट पढ़ा है, देन आपके लिए क्वेश्चन आसान हो जाएगा। कैसे? क्योंकि यहाँ पे एक सवाल है जो आंखें गीत का नहीं है और वो है विपद भेलो भारी। ठीक है, अब सवाल ये रहा कि आंखें गीत का नहीं है तो कहाँ का है? एक बार जान लीजिए कि आपको ये पढ़ना है, ये जो कविता है ना पढ़ना आपके सिलेबस में है। ये किसका है? ये, ये है एक मौनी फूल का। ठीक है, एक मौनी फूल है ना संतोष कुमार महतो जी का, उसका ये कविता है विपद भेलो भारी। अगला सवाल 29 नंबर, भावला गाछे आम फरल, भावला गाछे आम फरल पुटुस गाछे, ये आपका हिंदी नहीं हुआ, इंग्लिश लिखा गया, गलती है ये। भावला गाछे आम फरल पुटुस गाछे, खाली जगह। ठीक है, इसका सही जवाब क्या होगा? गेंदा, गुलाब, गुलीची, गुलमोहर। भावला गाछे आम फरल, आम गाछे नीम, ऐसा है कविता ये। इसी में एक लाइन है, पुटुस गाछे क्या फरता है? तो पुटुस में जो होता है उसमें लिखा गया है गुलाब। क्या लिखा गया है? गुलाब। ठीक है, अगला सवाल 30 नंबर, ये आज के सेशन का आखिरी सवाल होगा।
कौन समु, कौन सुंदरक पूजे तोय में सुंदरक शब्द में कौन विभक्ति लागल है? ये भी कविता है, कौन सुंदरक पूजे तोय, आंखी गीत का है। इसमें सुंदरक जो शब्द है सुंदरक, इसमें कौन विभक्ति लगा हुआ है, विभक्ति कौन सा लगा हुआ है? कर्म कारक का, संबंध कारक का, करण कारक का या अधिकरण कारक का? आप कारक पढ़े हैं, खोरठा में नहीं पढ़े हैं, हिंदी में तो पढ़े हैं ना, तो भी आप ये समझ सकते हैं, इसका जवाब दे सकते हैं। इसका जवाब होगा संबंध कारक। क्या होगा? संबंध कारक। ठीक है, तो ये था आज का सेशन हमारा, सेट नंबर 8, और उम्मीद करता हूँ कि सेट 9 10 जल्दी आ जाए। जितना हो सकता है सेट क्वेश्चंस का मैं कराऊंगा। आप लोग प्रैक्टिस करते रहिए, तैयारी करते रहिए। आपकी सफलता ही मेरी कामना है। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।